नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA. दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आर्यन खान की हालत लगातार बिगड़ती जा रही है और ऐसा लग रहा है कि आर्यन खान को हॉस्पिटल में भी भर्ती कराना पड़ेगा। जी हां, आप सभी हमारे इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये खबर बहुत ज़्यादा हैरान कर देने वाली है और जिसने भी इस खबर को सुना हर किसी के पाँव तले से ज़मीन खिसक गई, क्योंकि वो शाहरुख खान का बेटा जो कि एक टाइम पर आलीशान बंगलों में रहा करता था, आलीशान घर में रहने की आदत थी, आलीशान गाड़ियों में घुमा करता था और बहुत ही अच्छा खासा खाना खाया करता था, यहाँ तक कि इसको कभी किसी चीज़ की परेशानी नहीं हुई। लेकिन फिर किस्मत की छड़ी ऐसी घूमी कि आज यही शाहरुख खान का बेटा दर दर की ठोकरें तो खा ही रहा है। इसके अलावा शाहरुख खान के बेटे की हालत इतनी गंभीर हो चुकी है, ऐसा लग रहा है कि किसी भी वक्त इसको अस्पताल में भर्ती कराया जाना पड़ सकता है। तो आप सभी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। जी हाँ, आपको बता दें आर्यन खान की हालत बहुत बिगड़ गई, NCB के अधिकारी भी हो गए चिंतित। दोस्तों, जब से आर्यन खान को जेल में रखा गया है तब से आर्यन खान जेल का खाना खाना पसंद नहीं कर रहा है। और तो और आपको जानकर हैरानी होगी कि शाहरुख खान और गौरी खान भी आर्यन खान की हालत को लेकर काफ़ी परेशान हैं और NCB के अधिकारियों को भी लग रहा है कि आर्यन खान की इस हरकत की वजह से, क्योंकि वो जेल का खाना खाना पसंद नहीं कर रहा है, कहीं उसकी तबीयत ना खराब हो जाए। आपको मैं बताना चाहूँगा कि आर्यन खान को बाकी के तमाम कैदियों की तरह ही ट्रीटमेंट मिल रहा है, यानी कि जिस तरह से एक आम कैदी रहता है जेल के अंदर, ठीक वैसे ही आर्यन खान को भी रहना पड़ रहा है। और ये आर्यन खान की ज़िंदगी का सबसे बुरा दौर है। आर्यन खान के पास से थोड़ी सी ड्रग्स की मात्रा क्या मिली, उनकी ज़िंदगी राजाओं से भिखमंगों वाली हो चुकी है। उनको जेल में तो रहना पड़ ही रहा है, साथ ही साथ कैदियों के साथ रहना पड़ रहा है। इसके अलावा बाकी के जितने भी तमाम कैदी हैं जेल में, वो भी आर्यन खान को खूब परेशान कर रहे हैं और इसी वजह से आर्यन खान की परेशानी जेल के अंदर बद से बदतर होती जा रही है और लगातार उनकी परेशानी बढ़ रही है। मैं आपको बता दूं, शाहरुख खान जितनी भी बार आर्यन खान से मिलने की कोशिश कर रहे हैं, NCB की टीम हर बार टाल दे रही है। इसी वजह से आर्यन खान रोने लग गया था। अब इसके बाद जब आर्यन खान के आंसू नहीं बंद हो रहे थे तो NCB की टीम ने फिर शाहरुख खान से आर्यन खान की फ़ोन पर बात भी करवाई। इसके बाद तो आर्यन खान और तेज फूट फूट कर शाहरुख खान के फ़ोन पर रोने लगा और वो अपना दर्द बयां करने लग गया कि किस तरह से NCB ने उसकी हालत पंचर कर दी है और उसको ऐसा खाना खिलाया जा रहा है जिसके बारे में उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। और खबर यह है कि शाहरुख खान आर्यन खान के लिए जो पैसा भेजते हैं उससे जेल के अंदर बने कैंटीन से वो बिस्कुट खरीद करके खा रहा है। तो आप सभी देख रहे हैं कि आर्यन खान सिर्फ और सिर्फ बिस्कुट खाकर अपना गुजारा चला रहा है। और अगर आप सोच रहे हैं कि शाहरुख खान अपने घर से कोई खाना आर्यन के लिए क्यों नहीं भिजवा दे, तो शाहरुख खान ऐसा कर रहा है, लेकिन फिर भी NCB की टीम ने पूरी चाक चौबंद बनाए हुए है और NCB की टीम ने किसी भी तरह का खाना बाहर से आने से इनकार कर दिया है और आर्यन खान के पास कोई भी मिलने के लिए भी जल्दी जा नहीं सकता है, इस तरह की वहां पर चाक चौबंद है। तो इस तरह से आर्यन खान को बहुत परेशानी हो रही है और आर्यन खान की हालत बिगड़ रही है। लग रहा है कि इनको अस्पताल में भी भर्ती कराना पड़ सकता है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।